नमस्कार दोस्तूर टीवी के सबसे बड़े चहरे सिधार्थ शुकला का निधन हो गया है उन्हें दिल का दोरा पड़ा था खबरों के मुताबिक उन्हें मुंबई के कूपर अस्पताल में भरती कराया गया था और अब इस खबर से उनके फेंस का दिल तूट गया है बतादे सुबह 9 बच कर 25 मिनिट पर सिधार्थ शुकला को कूपर अस्पताल ले जाया गया था जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत गोशित कर दिया खबर के मुताबिक सिधार्थ शुकला रात को सोते समय कुछ दवा लेकर सोय थे इसके बाद जब वो सुबह नहीं उठे तो परिवार और घर में मुझूद सदस्यों द्वारा उन्हें अस्पताल ले जाया गया मुंबई के कूपर अस्पताल ने उनके निधन की पुष्टी करते हुए कहा कि जब उन्हें अस्पताल लाया गया था उस वक्त उनका निधन हो चुका था वहीं अब अस्पताल में उनके पोस्ट मार्टम की प्रक्रिया चल रही है वहीं अस्पताल का ये भी कहना है कि उनके शरीर पर चोट के कोई निशान नहीं थे पोस्ट मार्टम के बाद अब उनका शव परिवार के सदस्यों को सोब दिया जाएगा